Hello friends, welcome to NewAgeGuru. और आज से मैं बिहार दारोगा 2021 के पीटी के लिए practice set शुरू कर रहा हूं, जो कि मेरे 5700 पीडीएफ से है। 5700 जो जीके का पीडीएफ है उससे ही लिया गया है। तो अगर आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो आप लोग Description में बाई का लिंक दिया गया, वहां से खरीद सकते हैं। आज से आप लोगों को रोज़ एक सेट मिलेगा 100 प्रश्नों का बिहार दारोगा के लिए। तो चलते हैं सेट की तरफ। पहला प्रश्न है, दीवाने इश्तिहकाक की स्थापना किसने की? सल्तनत काल में इसका, इसकी स्थापना की गई थी, किसने की थी? ऑप्शन डी हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक ने। दीवाने इस्तिहकाक जो है सल्तनत काल में पेंशन विभाग था। रजिया सुल्तान के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। गुलाम वंश के शासक इल्तुतमिश की पुत्री थी, दिल्ली की प्रथम और अंतिम महिला सुल्तान। तुर्क अमीर रजिया के विरोधी थे। तबर हिंद के सूबेदार अल्तुनिया से पराजित हुई और बाद में दोनों ने निकाह कर लिया या विवाह कर लिया। 1240 में कैथल के निकट रजिया एवं अल्तुनिया की हत्या कर दी गई। बलबन तुर्कों की प्रमुख जाति इलबरी तुर्क से यह संबंधित था। बलबन इल्तुतमिश का गुलाम था। राजत्व के सिद्धांत किसने विवेचना की थी? ये सब जीके जो है पूछा जाता है। ईरानी प्रथा देवत्व का अधिकार के अनुसार सुल्तान को पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि और ईश्वर की छाया बताया। कुलीनता पर अत्यधिक बल दिया, मतलब कुलीन वर्ग पर। अपनी वंशावली बनवाई और अपने को फारस के पौराणिक नायक अफरासियाब का वंशज बताया। सिजदा एवं पैवोस की प्रथा भी इसने शुरू की। एक सैन्य विभाग दीवाने अर्ज का इसने गठन किया था और उसका प्रमुख बनाया आरिज़ मुमालिक को। उसने इल्तुतमिश द्वारा शुरू किए गए 40 के दल मतलब तुर्के चहलगानी को समाप्त कर दिया। ईरानी त्योहार नौरोज को इसने मनाना शुरू किया, मतलब शुरुआत की। फारसी के प्रसिद्ध विद्वान अमीर खुसरो ने अपना साहित्यिक जीवन इसी के शासनकाल में शुरू किया था, इसको भी ध्यान में रखना है। गढ़ मुक्तेश्वर की मस्जिद की दीवारों पर अपने शिलालेख में बलबन ने स्वयं को खलीफा का सहायक कहा। ये सब कुछ तथ्य थे। दूसरा प्रश्न है, अछूतों के उद्धार के लिए दलित वर्ग मिशन समाज की स्थापना 1906 में किसने की? ऑप्शन बी हो जाएगा वी आर शिंदे ने।
दलित वर्ग मिशन समाज मतलब डिप्रेस्ड क्लासेस मिशन सोसाइटी की स्थापना वी आर शिंदे ने मुंबई में की थी। शिंदे टाइटल से ही मुंबई आप लोग पकड़ सकते हैं। बी आर अंबेडकर द्वारा स्थापित संगठन देखते हैं। शेड्यूल्ड कास्ट फेडरेशन, स्वतंत्र लेबर पार्टी, भारतीय रिपब्लिकन पार्टी, बहिष्कृत हितकारिणी सभा, Samta Sainik Dal, depressed classes education society, the Bombay scheduled caste improvement trust, people's education society, Bharatiya Bauddha Mahasabha, Akhil Bharatiya Dalit Varg और अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना की थी गांधी जी ने वर्ष 1932 में। तो ये प्रश्न जो है पूछा जाता है बी आर अंबेडकर द्वारा स्थापित संगठन चार पाँच दे देगा, उसमें से आपको कूट के अनुसार भी चयन करना रहेगा या नहीं तो एक एक ऑप्शन का भी चयन करना कभी कभी रहता है। कंबन की रामायण किस साहित्य का गौरव ग्रंथ है? कंबन। ऑप्शन भी हो जाएगा, तमिल ग्रंथ है कंबन की रामायण। कंबन लेखक था जिसने की रामायण लिखा था तमिल भाषा में। किस मुगल शासक का काल हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल माना जाता है? ऑप्शन ए अकबर। मुगल सम्राट अकबर ने हिंदी साहित्य को संरक्षण प्रदान किया। मुगल दरबार से संबंधित हिंदी के प्रसिद्ध कवि राजा बीरबल, मानसिंह, भगवान दास, नरहरि, हरिनाथ आदि थे। व्यक्तिगत प्रयासों से हिंदी साहित्य को मजबूती प्रदान करने वाले कवियों में महत्वपूर्ण कौन कौन थे? नंददास, विट्ठल दास, परमानंद दास, कुंभन दास आदि। तुलसीदास एवं सूरदास मुगल काल के दो ऐसे विद्वान थे जो अपनी कृतियों से हिंदी साहित्य के इतिहास में अमर हो गए थे। अब्दुल रहमान खाने खाना एवं रसखान को भी इनकी हिंदी की रचनाओं के कारण ही याद किया जाता है। इन सब के महत्वपूर्ण योगदान से ही अकबर के काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा गया है। अकबर ने बीरबल को कवि प्रिय एवं नरहरि को महापात्र की उपाधि प्रदान की थी। अगला प्रश्न है, किस वायसराय का काल शिष्टमंडलों, भूलों एवं आयोगों के नाम से जाना जाता है?
ऑप्शन ए हो जाएगा लॉर्ड कर्जन। ऐसा क्यों है देखते हैं। लॉर्ड कर्जन 1899 से 1905 तक वायसराय रहा। शासन एवं शिक्षा संबंधी सुधार हुए इसके समय में। महामारी एवं अकाल आयोग का गठन हुआ। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 इसी के समय में पारित हुआ। पुलिस आयोग का गठन हुआ। टॉमस रैले विश्वविद्यालय आयोग का गठन इसी के समय में हुआ।
Railway बोर्ड का गठन।
बंगाल का विभाजन भी इसी के समय में किया गया। अगला प्रश्न है, किस साप्ताहिक पत्रिका ने यह विज्ञापन प्रकाशित किया कि आवश्यकता है वीर सिपाहियों की वेतन, मृत्यु, पुरस्कार, शहादत, पेंशन, स्वतंत्रता और युद्ध स्थल है भारत? ऑप्शन ए हो जाएगा गदर। गदर पत्रिका भी थी और गदर एक संगठन भी था जिसे लाला हरदयाल ने अन्य के साथ मिलकर अमेरिका में शुरू किया था। 1913 में इसे शुरू किया गया था और गदर जो पत्रिका थी उसका प्रकाशन अंग्रेजी, उर्दू, पंजाबी और मराठी में होता था। वर्ष 1913 में सोहन सिंह भाकना ने हिंद एसोसिएशन ऑफ अमेरिका की स्थापना भी की थी, जो बाद में गदर आंदोलन या गदर संगठन बन गया। अगला प्रश्न है, किस मुगलकालीन चित्रकार ने पशुओं, पक्षियों एवं फलों का चित्र उभारा है? ऑप्शन डी हो जाएगा उस्ताद मंसूर। जहांगीर के समय में था उस्ताद मंसूर। उस्ताद मंसूर एवं अबुल हसन जहांगीर के श्रेष्ठ कलाकारों में से थे। उन्हें बादशाह ने क्रमशः, ठीक है, उस्ताद मंसूर को नादिर उल उसर और अबुल हसन को नादिरुज्मा की उपाधि प्रदान की। मंसूर दुर्लभ पशुओं, बिरले पक्षियों एवं अनोखे पुष्प आदि के चित्रों का बनाने का चित्रकार था। उसकी महत्वपूर्ण कृति में साइबेरिया का बिरला सारस और बंगाल का एक पुष्प है। वह पक्षी चित्र विशेषज्ञ एवं अबुल हसन व्यक्ति चित्र विशेषज्ञ था। इसको भी ध्यान में रखना है। विशन दास भी जहांगीर के समय का चित्रकार था। बसावन जो है अकबर के समय का सर्वोत्तम चित्रकार था, क्योंकि वह चित्रकला के सभी क्षेत्रों, रेखांकन, रंगों के प्रयोग, छवि चित्रकारी, भूदृश्यों के चित्रण में एक्सपर्ट था। बसावन की सर्वोत्कृष्ट कृति है एक कृशकाय, मतलब दुबले पतले घोड़े के साथ एक मजनू को निर्जन क्षेत्र में भटकता हुआ बनाया गया चित्र। अकबर के समय का एक और प्रसिद्ध चित्रकार था दसवंत। तो इस तरह के प्रश्न पूछे जाता है कि कौन सा चित्रकार किसके समय में था, किसके दरबार में था। बंगाल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है?
ऑप्शन ए केवल गलत है। मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम सूबेदार अलीवर्दी खां नहीं था, बल्कि मुर्शिद कुली खां था। बंगाल का अंतिम नवाब था कौन? मुबारक उदौला। वॉरेन हेस्टिंग्स ने मुबारक उदौला को हटाकर प्रशासन अपने हाथों में ले लिया था और बंगाल से द्वैध शासन को समाप्त कर दिया। मुगल सम्राट फर्रुख सियर द्वारा 1717 ईस्वी में मुर्शिद कुली खां को बंगाल का सूबेदार यानी कि गवर्नर नियुक्त किया गया था, जो कि अंतिम था। मुर्शिद कुली खां के बाद उसका दामाद शुजाउद्दीन जो है बंगाल का सूबेदार बना था। मुर्शिद कुली खां को बंगाल में नई जमींदारी व्यवस्था पर आधारित कुलीन वर्ग का जन्मदाता माना जाता है। इसने भू राजस्व के लिए इजारेदारी मतलब राजस्व वसूली की सबसे अधिक बोली लगाने वाले को जमीन देने की प्रथा जो होती थी, इजारेदारी व्यवस्था, उसको शुरू किया तथा इसमें स्थानीय जमींदारों एवं साहूकारों को प्राथमिकता देने की प्रथा की शुरुआत की। गलत जोड़े की पहचान करना है। युद्ध और उससे संबंधित वायसराय का नाम दिया गया है। पहला ही गलत है। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय में नहीं हुआ था, बल्कि लॉर्ड वेरेल्स के समय में हुआ था। आगे देखते हैं इसको। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर के बीच में हुआ, जो कि मद्रास की संधि सत्रह सौ उनहत्तर से इसका अंत हो गया। लॉर्ड वेरेल्स्ट के समय में हुआ था। हैदर अली की इसमें विजय हुई थी। ये पूछा जाता है कि मैसूर युद्ध में प्रथम में कौन सा निर्णय हुआ, हैदर अली की विजय हुई, अनिर्णायक रहा या अंग्रेजों की विजय, इसी तरह के प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध 1780 से चौरासी के बीच में, इसी के दौरान जो है हैदर अली की मृत्यु भी हो गई थी। मैंगलोर की मैंगलोर की संधि से इसका अंत हुआ। वॉरेन हेस्टिंग्स के समय में युद्ध हुआ था। पोर्टोनोवा की लड़ाई इसी के दौरान हुई सत्रह सौ इक्यासी में, हैदर अली और आयरकूट के नेतृत्व में, जिसमें कि हैदर अली की हार हुई। टीपू सुल्तान ने 1780 में ब्रिटिश सेना को पोलीपुर में भी हराया था। यह भी प्रश्न पूछा जाता है। सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में हैदर अली की मृत्यु हो गई और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध अनिर्णायक रहा। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध 1790 से बानवे के बीच में लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में हुआ। श्रीरंगपट्टनम की संधि सत्रह सौ बानवे से इसका अंत हुआ। संधि के अनुसार टीपू सुल्तान ने अपने दो पुत्रों को बंधक के रूप में अंग्रेजों को सौंप दिया और तीन करोड़ रुपए युद्ध के हर्जाने के रूप में दिए। साथ ही टीपू ने अपने राज्य का आधा भाग भी सौंप दिया। सत्रह सौ बानवे की पराजय के उपरांत टीपू ने फ्रांस, कुस्तुनतुनिया और अफगानिस्तान के शासकों के साथ संधि का प्रयास किया कि वो भारत से अंग्रेजों को निकाल सके। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे में लॉर्ड वेलेजली के समय में अपने दुर्ग श्रीरंगपट्टनम की रक्षा करते हुए टीपू सुल्तान की मृत्यु सत्रह सौ निन्यानवे में हो जाती है और इस युद्ध का अंत होता है सहायक संधि के द्वारा, जो कि टीपू सुल्तान की मृत्यु के बाद किया जाता है वहाँ के शासक के द्वारा।
अठारह सौ अंठावन की साम्राज्ञी विक्टोरिया की घोषणा के बाद अंग्रेजों ने किस नीति को समाप्त कर दिया? ऑप्शन बी हो जाएगा, रियासतों को हड़पने की नीति को अंग्रेजों ने छोड़ दिया, ईस्ट इंडिया कंपनी ने छोड़ दिया। एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को इलाहाबाद में हुए दरबार में कैनिंग ने विक्टोरिया घोषणा पत्र को पढ़ा था, जिसके अनुसार कंपनी के शासन को समाप्त करके भारत को सीधे क्राउन के अधीन कर दिया गया, मतलब राजा के अधीन। इसमें प्रमुख रूप से निम्न बातों का उल्लेख था: ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार पर रोक, धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करना, मतलब अहस्तक्षेप की नीति, एक समान कानूनी सुरक्षा उपलब्ध कराना, भारतीय रजवाड़ों के प्रति विजय एवं विलय की नीति का परित्याग कर अन्य आश्वासन ब्रिटिश शासन द्वारा पूरे नहीं किए गए। ये सब तो किए गए, लेकिन बाकी अन्य जो दिया गया था वो सब पूरा नहीं किया गया। अल्लूरी सीताराम राजू का संबंध निम्नलिखित में से किस विद्रोह से है? ऑप्शन बी हो जाएगा, रंपा विद्रोह से अल्लूरी सीताराम राजू का संबंध है। अल्लूरी सीताराम राजू ने रंपा विद्रोह अठारह सौ उन्यासी में हुआ था, ये इसका नेतृत्व किया था। आंध्र प्रदेश के तटवर्ती क्षेत्रों में रंपा आदिवासियों ने अंग्रेज समर्थित मनसबदारों के खिलाफ यह विद्रोह किया था। सेना की मदद से ईस्ट इंडिया कंपनी की सरकार ने 1880 में इस विद्रोह को दबा दिया। रंपाओं को मुट्टा तथा जमींदारों को मुट्टादार कहा जाता था। तो मुट्टा या मुट्टादार की बात हो तो रंपा विद्रोह, जिसके नेता अल्लूरी सीताराम राजू। सुबलिन ने रंपा विद्रोह के कारणों की जांच की थी। उसने नए जमींदारों को हटाकर पुराने जमींदार रखने की सिफारिश भी की थी। कुकी विद्रोह के बारे में जानते हैं। कुकी अराकान एवं मणिपुर क्षेत्र की एक जनजाति थी। सरकार ने यहाँ झूम कृषि जो होता है उस पर प्रतिबंध लगा दिया था। कुकियों ने इसके तथा पोयांग मतलब बेगार जो देना पड़ता था उसके विरोध में आंदोलन किया था। चुआर विद्रोह, मिदनापुर, बंगाल के मिदनापुर जिले के चुआर आदिवासियों ने सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी में भूमि कर एवं अकाल से उत्पन्न आर्थिक संकट के कारण विद्रोह किया था। खोंड विद्रोह या जनजाति विद्रोह तमिलनाडु से लेकर बंगाल तक के पहाड़ी क्षेत्रों में हुआ। इस आंदोलन का नेतृत्व राजा चक्र बिसोई ने, बाद में राधा कृष्ण दंडसेन ने इसका नेतृत्व किया था। कोल विद्रोह, कोलों ने उस समय विद्रोह किया जब उनकी भूमि मुखिया से छीनकर मुस्लिम एवं सिख कृषकों को दी गई। इस विद्रोह का नेतृत्व सुरगा एवं सिंगराय ने किया था। ये दोनों नेता थे कोल विद्रोह। रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है?
ऑप्शन डी, काउंसिल के संदर्भ में गवर्नर जनरल को और शक्तिशाली बना दिया गया था, ये गलत है। बाकी सब सही है। इस एक्ट के तहत 1000 पाउंड के अंशधारक को प्रोपराइटर्स के निर्वाचन हेतु मताधिकार मिला था। युद्ध एवं संधि के प्रश्न पर बम्बई एवं मद्रास प्रेसिडेंसी बंगाल के अधीन कर दी गई। कलकत्ता में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना 1774 में की गई थी। रेगुलेटिंग एक्ट के तहत गवर्नर जनरल की सहायता के लिए चार सदस्यों की एक परिषद बनाई गई थी। ये सदस्य बरबेल, क्लेवरिंग, मॉन्सल एवं फिलिप फ्रांसिस थे। इन सदस्यों की नियुक्ति इंग्लैंड से होती थी। इनका कार्यकाल पाँच वर्ष का था। अब निर्णय बहुमत से लिए जाने थे, ठीक है। ऐसे में काउंसिल के संदर्भ में गवर्नर जनरल को असहाय बना दिया गया था, न कि शक्तिशाली। इसके अतिरिक्त इस एक्ट के तहत कलकत्ता सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना 1774 में की गई। एलिजा इम्पे को प्रमुख न्यायाधीश बनाया गया, प्रथम और प्रमुख न्यायाधीश, जबकि लिमेस्टर एवं हाइड अन्य न्यायाधीश थे। महात्मा गांधी के पदार्पण से पूर्व भारत में राष्ट्रीय आंदोलन की दिशा को किस अंतर्राष्ट्रीय घटना ने प्रभावित किया था? चार दिए गए रूस जापान के युद्ध में जापान की विजय, इटली अबिसिनियाई युद्ध ने, आयरलैंड के क्रांतिकारी आंदोलन ने, चीन के बॉक्सर आंदोलन ने। सही कूट का चयन करना है। ऑप्शन डी हो जाएगा चारों ही। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की दिशा को महात्मा गांधी से पूर्व में रूस जापान युद्ध 1905 में हुआ था, जिसमें जापान ने रूस को पराजित कर साबित कर दिया कि सैनिक दृष्टि से जापान किसी यूरोपीय देश से कहीं अधिक श्रेष्ठ है एवं मजबूत इच्छा शक्ति का कोई विकल्प नहीं है। अठारह के इटली अबिसिनिया युद्ध, जिसमें कि इटली की औपनिवेशिक शक्ति पराजित हुई, इसका भी असर भारतीय स्वतंत्रता संग्राम पर पड़ा गांधी जी के पदार्पण से पूर्व। इसके अतिरिक्त आयरलैंड में चल रहे होम रूल आंदोलन तथा चीन में साम्राज्यवादियों के खिलाफ चलाए जा रहे बॉक्सर युद्ध में भारत की राजनीति को प्रभावित किया। निम्नलिखित में से मध्य निम्नलिखित मध्यकालीन शब्दावली के संदर्भ में कौन सा जोड़ा गलत है? ऑप्शन ए गलत है, बाकी सब सही है। खुदा काश्त वह किसान जिसके पास खुद की खेती के लिए जमीन होती थी, ठीक है। छाग शाही प्रशासन द्वारा उत्तम किस्म के घोड़ों को चिन्हित करने की प्रणाली। एइमा धार्मिक अथवा दान कार्य के उद्देश्य हेतु जागीर या भूमि के रूप में दिया गया भूमि अनुदान। खिलवत क्या होता था? खिलत होता था सम्राट द्वारा सम्मान स्वरूप दिया गया पोशाक कहलाता था खिलत। किस चोल शासक के गद्दी पर बैठते ही आंतरिक विद्रोह शुरू हो गया और उसकी हत्या कर दी गई और इस प्रकार विजयालय द्वारा स्थापित चोल वंश जो है समाप्त हो गया।
ऑप्शन डी हो जाएगा अधिराजेंद्र। अधिराजेंद्र की मृत्यु के बाद पूर्वी चालुक्य वंशी मतलब वेंगी के राजकुमार चोल वंश का सम्राट बना। इसीलिए परवर्ती चोल इतिहास को चोल चालुक्य इतिहास भी कहा जाता है। राजाधिराज प्रथम के बारे में जानते हैं। इसने पांडे, केरल और सिंघल के विद्रोही शासकों को पराजित किया। विजय राजेंद्र की उपाधि धारण इसने की थी। अश्वमेध यज्ञ किया और मंदिर बनवाया। चालुक्य शासक सोमेश्वर प्रथम के विरुद्ध लड़ते हुए कोप्पम के युद्ध में मारा गया। राजेंद्र द्वितीय सोमेश्वर प्रथम की सेना को इसने पराजित किया था। कोल्हापुर में जय स्तंभ स्थापित करवाया। पर केसरी की उपाधि इसने धारण की थी। वीर राजेंद्र राजा केसरी की उपाधि धारण की। सोमेश्वर प्रथम ने चोल शासक वीर राजेंद्र को लड़ने की चुनौती दी, परंतु बीमारी के कारण वह स्वयं युद्ध में क्षेत्र में नहीं पहुंच पाया और ग्लानि बस उसने तुंगभद्रा में जल समाधि ले ली थी। किस पल्लव शासक ने 642 ईस्वी में पुलकेशिन द्वितीय को मार डाला और वातापी कोंडा की उपाधि धारण की? ऑप्शन सी हो जाएगा नरसिंह बर्मन प्रथम ने। कांची के पल्लव वंश के विषय में प्राथमिक जानकारी हरिसेन की प्रयाग प्रशस्ति से प्राप्त होती है। इसके अलावा ह्वेनसांग के यात्रा विवरण से भी ये प्राप्त होता है। संभवतः पल्लव लोग स्वतंत्र राज्य स्थापित करने के पूर्व सातवाहनों के सामंत थे। इक्ष्वाकुओं को अपदस्थ कर उनकी जगह पल्लव आए थे। कांची के निकट एक बंदरगाह वाला नगर महामल्लपुरम मतलब महाबलीपुरम जिसे कहा जाता है, बसाने का श्रेय भी नरसिंह बर्मन प्रथम को दिया जाता है, जिसने कि 630 से छह सौ अड़सठ ईस्वी तक शासन किया। इसके समय ही नरसिंह शैली के मंदिर और मंडप बनाए गए थे। नरसिंह बर्मन द्वितीय, इसका काल साहित्यिक एवं कलात्मक गतिविधियों से संपन्न रहा। इसके दरबार में दंडी ने दशावतार स्तुति लिखा था और इसने महामल्लपुरम में तट का मंदिर, कांची में बैकुंठ पेरुमल मंदिर और कैलाश मंदिर बनवाया था। नरसिंह बर्मन द्वितीय ने। किस गुप्त शासक ने गरुड़ प्रकार के सिक्के चलाए थे? Option B Skandagupta. उत्तर भारत के भीतरी स्तंभ लेख एवं जूनागढ़ अभिलेख में हूणों के आक्रमण एवं स्कंदगुप्त की सफलता का उल्लेख मिलता है। उसके द्वारा चलाए गए चांदी के सिक्कों पर उसकी उपाधि परम भागवत एवं विक्रमादित्य है। काठियावाड़ में उसने बैल प्रकार के, मध्य भारत में उसने गरुड़ प्रकार के सिक्के चलवाए थे। ह्वेनसांग ने उसे शक्रादित्य के नाम से भी संबोधित किया था। चार सौ छियासठ ईस्वी में उसने चीन के सांग सम्राट के दरबार में दूत भेजा था। उसे देश रक्षक भी कहा गया है।
सुदर्शन झील के बांध का पुनर्निर्माण इसने करवाया था। कुमारगुप्त ने मयूर शैली की मुद्रा चलाई थी, ठीक है। महेंद्रादित्य की उपाधि धारण की थी और नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। महरौली लौह स्तंभ का संबंध चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य से है। इसके दरबार में नवरत्न विद्वान जैसे कि कालिदास, अमर सिंह, धन्वंतरी और बराह मिहिर थे। पुरुगुप्त स्कंदगुप्त का सौतेला भाई था जो बौद्ध गुरु वसुबंधु का शिष्य था। महात्मा बुद्ध के संबंध में कौन सा कथन गलत है? ऑप्शन सी जो है गलत है, बाकी तीनों सही है कि सुजाता नामक स्त्री के हाथों से खीर खाकर उन्होंने अपनी तपस्या भंग की थी। बौद्ध धर्म को का सर्वप्रथम अनुयायी जो है तपस्सु और कल्लिक नामक दो शूद्रों को बनाया गया था और अंतिम उपदेश कोसीनारा मतलब कुशीनगर में परिव्राजक सुभच्च को दिया था। गौतम बुद्ध ने बौद्ध धर्म का प्रचार मगध और वैशाली के अतिरिक्त कोसल में भी किया था, न कि मल्ल महाजनपद में। निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा से प्राप्त नहीं हुआ है? ऑप्शन सी, दाढ़ी वाले व्यक्ति की मृत्यु कहाँ से मिली है? मोहनजोदड़ो से। संभावित पुजारी की प्रतिमा उसको माना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए जो है ऐतरेय ब्राह्मण नहीं बल्कि शतपथ ब्राह्मण में हल संबंधी अनुष्ठान का लंबा वर्णन है, बाकी सब सही है। उत्तर वैदिक ग्रंथों में लौह धातु को श्याम या कृष्ण अयस कहा गया है। वैदिक ग्रंथों में चावल का नाम ब्रीही है, ब्रीही। उत्तर वैदिक काल में सभा में स्त्रियों का प्रवेश निषिद्ध हो गया था, जो कि ऋग्वैदिक काल में था। शतपथ ब्राह्मण में हल संबंधी अनुष्ठान का लंबा वर्णन है। इसमें कहा गया है कि सीता के पिता और विदेह के राजा जनक ने भी हल चलाया था। सभा, समिति और विदथ नामक संस्थाएं राजा की निरंकुशता पर नियंत्रण करते थे। सभा कुलीन एवं वृद्ध मनुष्यों की संस्था थी जिसमें उच्च कुल में उत्पन्न व्यक्ति भाग ले सकते थे। समिति जनसाधारण की सभा होती थी और विदथ में युद्ध की लूट का वितरण किया जाता था। उत्तर वैदिक काल आते आते सभा, समिति और विदथ में से विदथ का नामो निशान नहीं रहा और सभा में कुलीन तथा ब्राह्मणों का प्रभुत्व हो गया। उत्तर वैदिक काल के पूर्व में वैदिक काल की अपेक्षा स्त्रियों की शिक्षा में कमी आई, लेकिन फिर भी गार्गी और मैत्रेयी जैसी कुछ विदुषी स्त्रियों के नाम मिलते हैं। मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम कहलाता है। ऑप्शन सी हो जाएगा गौसमीर रेशम। समुद्री घास निम्नलिखित में से किस तत्व का मुख्य स्रोत है?
ऑप्शन ए हो जाएगा आयोडीन। समुद्र से रिलेटेड है, इसको ऐसे भी मारा जा सकता था, आयोडीन सही होगा। आयोडीन का मुख्य स्रोत समुद्री घास जैसे कि केल्प, नोरी, कम्बू, वैक्यूम है। अन्य स्रोत हैं सी फूड, डेयरी उत्पाद जैसे दूध है। एक सामान्य 70 किलोग्राम भार वाले वयस्क मनुष्य में रक्त की कुल मात्रा लगभग कितनी होगी? ऑप्शन सी हो जाएगा 5000 मिलीलीटर, लगभग 5 से 6 लीटर रक्त होता है सामान्य मनुष्य में। रक्त जो है एक तरल संयोजी ऊतक है। यह हल्के एवं गहरे लाल रंग का अपारदर्शी, गाढ़ा, क्षारीय एवं स्वाद में नमकीन होता है। यह हृदय एवं रुधिर वाहिनियों में प्रवाहित होकर संपूर्ण शरीर में नियंतर निरंतर परिभ्रमण करता रहता है। मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा शरीर के भार का लगभग सात से आठ प्रतिशत होती है। अतः एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर में लगभग पाँच से छः लीटर रक्त होता है, जो उसके संपूर्ण शरीर के भाग का लगभग भार का लगभग नौ बटे तेरहवां भाग होता है। स्त्रियों के शरीर में रक्त की मात्रा लगभग चार से पाँच लीटर होती है। संरचना के आधार पर मनुष्य के रक्त को दो भागों में बांटा गया है। प्लाज्मा है पहला, आयतन के आधार पर पूरे रक्त का लगभग पचपन से साठ प्रतिशत होता है। इसमें से भी प्लाज्मा का नब्बे प्रतिशत भाग, नब्बे से बानवे प्रतिशत भाग जल होता है और शेष आठ से दस प्रतिशत भाग में कई प्रकार के कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ होते हैं। रुधिर कणिकाएं या रुधिराणु जिसको कहते हैं, लगभग चालीस से पैंतालीस प्रतिशत भाग ये होता है। कार्बनिक पदार्थ इसमें इसमें सबसे अधिक मात्रा में प्लाज्मा प्रोटीन्स होते हैं, जो मुख्यतः एल्ब्यूमिन, ग्लोब्यूलिन्स और प्रोथ्रोम्बिन तथा फाइब्रिनोजन से मिलकर बने होते हैं। ये रक्त के परासरण दाब को निर्धारित करते हैं। ग्लोब्यूलिन्स ये एंटीबॉडीज का काम करते हैं और विषैले पदार्थों, वायरस और जीवाणु को नष्ट करते हैं। प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन ये रक्त का थक्का जमाने में सहायक हैं। इनके अतिरिक्त हार्मोन्स, शर्करा, विटामिन, अमीनो अम्ल, वसीय अम्ल, एंटीबॉडीज, यूरिक अम्ल आदि होते हैं। इसमें लाल रक्त कणिकाएं ये मनुष्य तथा सभी कशेरुकी प्राणियों में ही पाई जाती है और निन्यानवे प्रतिशत रुधिर कणिकाएं लाल रुधिराणु ही होते हैं। इनमें केंद्रक नहीं होता है। एक घन मिलीमीटर में इनकी संख्या लगभग पचपन लाख होती है। इनका जीवन काल 120 दिनों का होता है। आरबीसीज का इनका निर्माण अस्थियों की लाल मज्जा में होता है। इनका प्रमुख कार्य ऑक्सीजन का परिवहन करना है।
और डब्ल्यूबीसी अब आ गया श्वेत रक्त कणिकाएं। ये लाल रुधिर कणिकाओं से बड़ी किंतु संख्या में कम अनियमित आकार की और केंद्रक युक्त होती है, मतलब इसमें केंद्रक होता है। मनुष्य के एक घन मिलीमीटर रुधिर में इनकी संख्या लगभग साढ़े सात हजार, मतलब छः हजार से लेकर दस हजार तक हो सकती है। इनमें हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता है, इसीलिए सफ़ेद रंग या रंगहीन होती है। इनका निर्माण प्लीहा के अंदर होता है। यह मुख्यतः हानिकारक जीवाणुओं एवं रोगाणुओं का भक्षण करती है। शरीर में रक्त के प्रमुख कार्य देखते हैं। पोषक पदार्थों का परिवहन करना, ऑक्सीजन का परिवहन करना, कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन करना और उत्सर्जी पदार्थों का परिवहन करना। इसके अलावा अन्य पदार्थों का भी परिवहन करता है, रोगों से सुरक्षा देता है, ये सब, और शरीर के ताप का नियंत्रण भी करता है। ये सब रक्त के कार्य हैं। इसके अलावा शरीर की सफाई करता है, रुधिर का जमना या थक्का जमने का कार्य भी करता है, घावों को भरने का कार्य भी रक्त के द्वारा किया जाता है और आनुवांशिक भूमिका भी निभाता है, मतलब आनुवांशिक गुण जो है इसके कारण ही बनते हैं। रक्त एंटीजन के कारण आनुवांशिक स्तर पर महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। पौधों द्वारा प्रकाश संश्लेषण के संबंध में कौन सा कथन गलत है? ऑप्शन डी हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, तीनों ही कथन सत्य हैं। पौधे के हरे अंगों जैसे पत्ती द्वारा सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण होता है। पौधे वायु से CO2 और भूमि से जल लेते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स का भी निर्माण करते हैं। और प्रकाश संश्लेषण का बाय प्रोडक्ट क्या होता है? ऑक्सीजन गैस होता है। मसूड़ों से खून आना नामक बीमारी किस विटामिन की कमी से होती है? ऑप्शन सी हो जाएगा विटामिन सी की कमी से होता है। मसूड़ों से खून आना या स्कर्वी इसी को कहते हैं, विटामिन सी की कमी के कारण होने वाला रोग है। अलग अलग विटामिन के रासायनिक नाम से संबंधित ट्रिक जान लीजिए। रथ में एक टॉफी, आर से हो गया रेटिनॉल, विटामिन ए, थ से थाइमिन, विटामिन बी, ए से एस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन सी, क से कैल्सीफेरोल, विटामिन डी, ट से टोकोफेरोल, विटामिन ई और फी से फिलोक्विनोन, विटामिन के रासायनिक नाम है। तो शॉर्टकट ट्रिक क्या हो गया? रथ में एक टॉफी। निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा की एक इकाई नहीं है?
ऑप्शन हो जाएगा सेंटीग्रेड जो है ऊर्जा की इकाई नहीं है। सेंटीग्रेड क्या है? टेम्परेचर मतलब तापमान की इकाई है। तापमान और ऊर्जा दोनों अदिश राशि है जिसमें कि डायरेक्शन नहीं होता है। वैसी भौतिक राशियां जिनमें केवल परिमाण होता है और दिशा नहीं होती उन्हें अदिश कहा जाता है, जैसे कि द्रव्यमान, घनत्व, तापमान, विद्युत धारा, समय, चाल, आयतन, कार्य इत्यादि। जिनमें डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों ही होता है उन्हें सदिश राशि कहा जाता है, जैसे कि वेग हो गया, विस्थापन हो गया, बल हो गया, रेखीय संवेग हो गया, कोणीय विस्थापक, कोणीय वेग, त्वरण, बल आघूर्ण, चुंबकीय क्षेत्र प्रेरण, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकन तीव्रता, चुंबकीय आघूर्ण, विद्युत तीव्रता, विद्युत धारा घनत्व, विद्युत ध्रुव आघूर्ण, विद्युत ध्रुवण, चाल प्रवणता एवं ताप प्रवणता इत्यादि सब जो है सदिश राशि है, मतलब इनमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों ही होता है। ताप के निम्नलिखित में से किस पैमाने में ऋणात्मक मान नहीं होता है? ऑप्शन सी हो जाएगा केल्विन में जो है ऋणात्मक मान नहीं होता है, सेल्सियस, फॉरेनहाइट और र्यूमर में होता है। निम्नलिखित में से कौन विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित युक्ति है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर आधारित युक्ति कौन सी है? ऑप्शन डी हो जाएगा बी और सी दोनों, विद्युत मोटर और डायनेमो। डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, जबकि विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। विद्युत चुंबकीय प्रेरण समय के साथ परिवर्तित होने वाले चुंबकीय क्षेत्र में रखे किसी परिपथ, जैसे कि कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा की परिघटना है, या किसी चालक को किसी परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर उस चालक के सिरों के बीच विद्युत वाहक बल उत्पन्न होने को विद्युत चुंबकीय प्रेरण या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कहते हैं। उत्पन्न विद्युत वाहक बल का मान गणितीय रूप से फैराडे का प्रेरण का नियम द्वारा दिया जाता है। निम्नलिखित में से किस एक में ध्वनि की चाल सबसे अधिक होती है? ऑप्शन डी हो जाएगा इन चारों में लकड़ी में सबसे ज़्यादा ध्वनि की चाल होगी।
किसी माध्यम में ध्वनि की चाल मुख्यतः माध्यम की प्रत्यास्था एवं घनत्व पर निर्भर करती है। गैसों के सापेक्ष द्रवों में प्रत्यास्थता अधिक होती है तथा ठोसों में सबसे अधिक होती है। यही कारण है कि द्रवों में ध्वनि की चाल गैसों की अपेक्षा अधिक, ठोसों में सबसे अधिक होती है। वायु में ध्वनि की चाल 332 मीटर प्रति सेकंड, जल में चौदह सौ तिरानवे मीटर प्रति सेकंड तथा लोहे में ध्वनि की चाल 5130 मीटर प्रति सेकंड होती है। जब ध्वनि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो ध्वनि की चाल और तरंगदैर्ध्य तो बदल जाती है, जबकि उसकी आवृत्ति नहीं बदलती। ये प्रश्न भी पूछा गया था। अतः किसी माध्यम में ध्वनि की चाल ध्वनि की आवृत्ति पर निर्भर नहीं करती है। ध्वनि की चाल पर विभिन्न भौतिक राशियों का प्रभाव देखते हैं। दाब का, प्रेशर का क्या प्रभाव होता है? ताप समान होने पर गैसों में ध्वनि की चाल पर दाब का कोई प्रभाव नहीं होता है। ताप का प्रभाव, माध्यम का ताप बढ़ाने पर उसकी ध्वनि की चाल बढ़ जाती है। वायु में एक डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ने पर ध्वनि की चाल जीरो दशमलव छः एक मीटर प्रति सेकेंड बढ़ जाती है। आर्द्रता, ह्यूमिडिटी का प्रभाव, नमीयुक्त वायु का घनत्व शुष्क वायु के घनत्व से कम होता है, अतः आर्द्र वायु में ध्वनि की चाल बढ़ जाती है। यही कारण है कि बरसात के मौसम में सीटी की आवाज़ जो है बहुत दूर तक सुनाई देती है। माध्यम के वेग का प्रभाव, माध्यम में वेग की दिशा में ध्वनि की चाल बढ़ जाती है और इसके विपरीत दिशा में घट जाती है। ध्वनि की चाल गैसों के घनत्व अथवा अणुभार के वर्गमूल के व्युत्क्रमानुपाती मतलब इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। पाइनवुड में ध्वनि की चाल 3320 मीटर प्रति सेकंड होती है। विभिन्न माध्यम में देख सकते हैं ध्वनि की चाल कार्बन डाइऑक्साइड में 260 मीटर प्रति सेकंड, जल में चौदह सौ तिरानवे, वायु में 332, समुद्री जल में 1533, भाप में 100 डिग्री सेल्सियस पे 405, लोहा में 5130, अल्कोहल में 1213, कांच में 5640, हाइड्रोजन में बारह सौ उनहत्तर, एल्यूमिनियम में 6420 और पारा में 1450 मीटर प्रति सेकेंड होता है। तीसवां प्रश्न है, शुष्क मानव शरीर में विद्युत प्रतिरोध के परिमाण की कोटि क्या है? ऑप्शन सी हो जाएगा ten to the power six ohm. निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है? ऑप्शन सी गलत हो जाएगा। एस्पिरिन का यूज जो है पेन किलर के रूप में किया जाता है, बाकी सब सही है। क्लोरोमाइसेटिन टाइफाइड नाशी है, क्विनिन मलेरिया रोधी है, क्रिस्टल वायलेट फफूंदीय संक्रमण,
क्रिस्टल वायलेट औषधीय नमक है जो जीवाणु संक्रमण।
फफूंदीय संक्रमण, परजीवी कीड़ों के संक्रमण और अन्य स्थितियों के उपचार के लिए निर्देशित किए जाते हैं क्रिस्टल वायलेट को। निश्चेतक क्या है? Diethyl ether, chloroform, sulphonal, veronal, chloropropane, cocaine, diazepam, Pentothal sodium, halothane, nitrous oxide, ये सब निश्चेतक के रूप में काम आते हैं। कैलामाइन निम्नलिखित में से किसका अयस्क है? ऑप्शन डी हो जाएगा जिंक का। एल्युमिनियम का अयस्क है बॉक्साइट, कॉपर का क्यूप्राइट, पारा या मरकरी का सिनेबार। ड्राई क्लीनिंग में किस रसायन का प्रयोग नहीं किया जाता है? ऑप्शन सी हो जाएगा सोडियम कार्बोनेट का। बाकी तीनों का किया जाता है बेंजीन, कार्बन टेट्राक्लोराइड और ट्राइक्लोरोएथिलीन का। ड्राई क्लीनिंग में, ड्राई क्लीनिंग में ऊपर में जो तीन दिए गए हैं उसके अलावा सॉल्वेंट, एस्टोडर्ट इत्यादि का प्रयोग भी किया जाता है। इसकी खोज जो है जीन बैप्टिस्ट जॉली ने की थी। सोडियम कार्बोनेट का प्रयोग कपड़ों की धुलाई के लिए किया जाता है, जिसमें कठोर जल को मृदु जल में परिवर्तित किया जाता है। इसे वॉशिंग सोडा या सोडा ऐश के नाम से भी जाना जाता है। सोल्डरिंग के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन बी हो जाएगा शीशा एवं टिन का। सोल्डर मिश्र धातु 450 डिग्री सेल्सियस या 840 डिग्री फ़ारेनहाइट तापमान पर गलन बिंदु पर पहुंचती है और पिघला पदार्थ जो है किसी भी धात्विक समूह से जुड़ जाता है। न्यूट्रॉन के संबंध में कौन सा सत्य नहीं है? ऑप्शन सी गलत है। इसकी खोज जो है बेरिलियम धातु पर अल्फा कणों के आघात से की गई थी। बाकी सब सत्य है। इसकी खोज जेम्स चैडविक ने की थी। इसका द्रव्यमान प्रोटॉन के द्रव्यमान के लगभग बराबर होता है। यह एक आवेश रहित मूल कण है जो परमाणु के नाभिक में रहता है, न्यूट्रॉन। इसका जीवन काल सत्रह मिनट का होता है। आवेश रहित होने के कारण इसका उपयोग नाभिकीय विखंडन में किया जाता है। यह केवल हाइड्रोजन के नाभिक में नहीं पाया जाता है न्यूट्रॉन। वह ताप क्या कहलाता है जिस पर बर्फ, पानी और वाष्प संतुलन में रहते हैं? ऑप्शन डी त्रिक बिंदु। और इस बिंदु को तापमान की इकाई परिभाषित करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। त्रिक बिंदु ताप जिस पर पानी की तीनों अवस्थाएं ठोस, द्रव एवं गैस एक साथ पाई जाती है, इसका मान होता है दो सौ तिहत्तर दशमलव एक छः केल्विन।
निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत सुमेलित है? विज्ञान की शाखाएं दी गई है। ऑप्शन डी जो है वो गलत है। कीट पतंगों का व्यापक अध्ययन करने वाला विज्ञान कहलाता है एंटोमोलॉजी। ठीक है, एपिडेमियोलॉजी जो है महामारी और उसके उपचार से संबंधित चिकित्सा विज्ञान की शाखा है। बाकी सब सही है। शरीर की आंतरिक संरचना से संबंधित विज्ञान है एनाटॉमी। रासायनिक यौगिकों द्वारा उत्पन्न औषधि से किया गया उपचार कीमोथेरेपी कहलाता है। कैंसर में जनरली इसका यूज किया जाता है। समस्त ब्रह्मांड का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा है कॉस्मोलॉजी। निम्नलिखित में से कौन सा एक मानसिक रोग है? ऑप्शन डी हो जाएगा सिजोफ्रेनिया। युवा वर्ग में होता है। रोगी द्वारा कल्पना को ही सत्य समझा जाता है। ऐसे रोगी आलसी एवं अलगावहीन होते हैं। विद्युत आपेक्ष चिकित्सा इसमें सहायक होती है। टर्नर सिंड्रोम के बारे में जानते हैं। यह रोग अर्धसूत्री विभाजन से अनियमितता जो उत्पन्न होती है उसके कारण होता है, जिससे शरीर अल्प विकसित, कद छोटा, वक्ष चपटा, मतलब जनरली स्त्रियों में होता होगा, जननांग अविकसित होती है, ऐसी स्त्रियां बांझ होती है। मंगोलिज्म या डाउन सिंड्रोम अर्धसूत्री विभाजन में अनियमितता के कारण इसमें भ्रूण कुछ ही समय पश्चात मर जाता है। अगर जीवित भी रहता है तो विकसित होने वाला वयस्क जो है मंदबुद्धि, आंखें टेढ़ी, जीभ मोटी और अनियमित शारीरिक ढांचा होता है। पटाऊ सिंड्रोम, इसमें रोगी के ऊपर का जो ओंठ है बीच से फट जाता है, तालू में दरार हो जाता है। इस रोग में रोगी जो है मंदबुद्धि, नेत्र रोग आदि से प्रभावित हो जाता है। निम्न में से कौन सा थायरोक्सिन का कार्य नहीं है? सही उत्तर हो जाएगा रुधिर में कैल्शियम की मात्रा का नियंत्रण करना थायरोक्सिन का कार्य नहीं है, तो सही उत्तर ए हो जाएगा। बाकी सब इसके कार्य हैं। शरीर की सामान्य वृद्धि, विशेषतः हड्डियों, बाल का विकास, पीयूष ग्रंथि के हार्मोन के साथ मिलकर शरीर के जल संतुलन का नियंत्रण और कोशिकीय श्वसन की गति को बढ़ाना। रुधिर में कैल्शियम की मात्रा का नियंत्रण पैराथायरॉयड ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन से होता है। जनन अंगों के सामान्य कार्य थायरोक्सिन की सक्रियता पर आधारित होते हैं। थायरोक्सिन पैराथायरॉयड ग्लैंड से निकलने वाला हार्मोन है जिसमें आयोडीन अधिक मात्रा में रहता है। हमारे शरीर में प्रोटीन और वसा के उपापचय को थायरोक्सिन कार्बोहाइड्रेट नियंत्रित करता है। यह वृद्धि के संतुलन के लिए आवश्यक होता है।
थायरोक्सिन की कमी से होने वाले रोग घेघा, ठीक है, मिक्सीडमा और हाइपोथायरॉयडिज्म। इसकी अधिकता से भी रोग होते हैं, जैसे कि टॉक्सिक गोइटर और एक्सोप्थैल्मिया। चालीसवां प्रश्न है, दर्द, ठंडा और गर्म को पहचानने का कार्य कौन करता है? ऑप्शन बी हो जाएगा थैलेमस। सेरिब्रम के कार्य क्या क्या है देख लीजिए। बुद्धिमत्ता, यादाश्त, इच्छा शक्ति इत्यादि का केंद्र है। सेरिबेलम के कार्य शरीर का संतुलन बनाए रखना, शरीर के ऐच्छिक पेशियों के संकुचन पर नियंत्रण, आंतरिक कान के संतुलन भाग से संवेदनाएं ग्रहण करना। हाइपोथैलेमस के कार्य ब्लड प्रेशर, जल के उपापचय, पसीना, गुस्सा, खुशी पर नियंत्रण।
यहाँ पे थोड़ा सा गलत है। सेरिब्रम, थैलेमस और हाइपोथैलेमस जो है अग्र मस्तिष्क का भाग है, जबकि सेरिबेलम और मेडुला ऑब्लोंगेटा हिंड ब्रेन मतलब कि पश्च मस्तिष्क के भाग होते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा। सेरिब्रम, थैलेमस और हाइपोथैलेमस जो है अग्र मस्तिष्क का भाग है।
यहाँ से भूगोल के प्रश्न शुरू हैं। इकतालीसवां है, निम्न में से कौन से खगोलीय पिंड हैं? देखा जाए तो ये आसान प्रश्न है। ऑप्शन डी हो जाएगा उपरोक्त सभी। सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी, उल्कापिंड और वह सभी वस्तुएं जो रात के समय में आसमान में चमकती है उन्हें क्या कहते हैं? खगोलीय पिंड कहते हैं। ठीक है, तो ये सभी वस्तुएं हो गई खगोलीय पिंड। किन खगोलीय पिंडों को तारा कहते हैं? ऑप्शन बी हो जाएगा जिनके पास अपनी ऊष्मा एवं प्रकाश दोनों होता है उसे क्या कहते हैं? तारा कहते हैं। कुछ खगोलीय पिंड बड़े आकार वाले एवं गर्म होते हैं। ये गैसों के बने होते हैं। इनके पास अपनी ऊष्मा एवं प्रकाश होता है जिनको वे बड़ी मात्रा में उत्सर्जित करते हैं। इन खगोलीय पिंडों को तारा कहते हैं, जैसे कि सूर्य भी एक तारा है। तारों के विभिन्न समूहों के द्वारा बनाई गई विविध आकृतियां क्या कहलाती हैं? विभिन्न प्रकार के जो शेप्स बनाए जाते हैं तारों के समूह द्वारा उसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन डी हो जाएगा नक्षत्र मंडल। ठीक है, इसके बारे में बहुत सारी जानकारी जो इस पीडीएफ में दी गई है इसको आप लोग देख सकते हैं। बहुत ही लंबा चौड़ा Description मैंने दिया है। सूर्य से संबंधित लगभग सभी तथ्य इस प्रश्न में आपको मिल जाएंगे तैंतालीसवां प्रश्न में। चौवालीसवें प्रश्न की ओर चलते हैं।
सब कुछ दिया हुआ है। सूर्य का आपेक्षिक द्रव्यमान, व्यास, घनत्व, रासायनिक बनावट क्या है, जीवन काल कितना होता है। अंतरिक्ष से संबंधित अरसा मेजर या बिग बियर का संबंध किससे है? ऑप्शन बी नक्षत्र मंडल। अरसा मेजर या बिग बियर एक प्रकार के नक्षत्र मंडल है। बहुत आसानी से पहचान में आने वाला नक्षत्र मंडल है सप्तर्षि, मतलब सात तारों का समूह। नक्षत्र मंडल जो है अरसा मेजर का भाग है। किन खगोलीय पिंडों को ग्रह कहा जाता है? ऑप्शन सी हो जाएगा, जिनके पास अपनी ऊष्मा एवं प्रकाश नहीं होता है उन खगोलीय पिंडों को क्या कहा जाता है? ग्रह कहा जाता है। ये जो है तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं ग्रह जो है। ग्रह जिसे अंग्रेजी में प्लेनेट कहते हैं, ग्रीक भाषा के प्लेनाइट से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है चारों ओर घूमने वाले, जैसे कि ग्रह घूमता है। सूर्य से बढ़ती हुई दूरी के आधार पर ग्रहों का सही क्रम चुनिए। ठीक है, सभी ग्रह जो है सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। ऑप्शन डी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन डी, सूर्य से दूरी के अनुसार बढ़ती हुई दूरी के आधार पर ग्रहों का सही क्रम क्या हो जाएगा? बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये सही क्रम हो जाएगा। सूर्य से दूरी के हिसाब से ग्रहों का सही क्रम मतलब आरोही क्रम जिसको कहते हैं, बढ़ते हुए दूरी बढ़ती जाएगी। परिक्रम अवधि के अनुसार ग्रहों का आरोही क्रम और परिक्रमण वेग के अनुसार ग्रहों का अवरोही क्रम मतलब घटता हुआ क्रम इस प्रकार है। बुध मतलब मरकरी, उसके बाद शुक्र, वीनस, पृथ्वी, अर्थ, मंगल, मार्स, बृहस्पति, जुपिटर, शनि, सैटर्न, यूरेनस, अरुण और नेपच्यून, वरुण। ट्रिक क्या है इसका? माई, ठीक है, very efficient mother just served us noodles या नट्स कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो माई से मरकरी, वेरी से हो गया वीनस, इफिशियंट से अर्थ, मदर से मार्स, जस्ट से जुपिटर, सर्व्ड से सैटर्न, अस से यूरेनस और नूडल्स या नट्स से नेपच्यून। तो इसका शॉर्टकट ट्रिक है। किसका किसका एक बार फिर से देख लेते हैं। सूर्य से दूरी के हिसाब से ग्रहों का आरोही क्रम मतलब बढ़ता हुआ, परिक्रमण अवधि के अनुसार ग्रहों का आरोही क्रम, ठीक है, ये भी बढ़ता हुआ। परिक्रमण वेग के अनुसार ग्रहों का अवरोही क्रम मतलब घटता हुआ क्रम, इसको इस तरह से याद रखना है। इन तीनों चारों के लिए यही एक ट्रिक है। आकार के अनुसार ग्रहों का क्रम देख लेते हैं। अवरोही क्रम या घटता हुआ, सबसे बड़ा बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल और सबसे छोटा बुध, अर्थात सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति और सबसे छोटा बुध है। अब देखते हैं डेंसिटी यानी कि घनत्व के अनुसार ग्रहों का अवरोही क्रम क्या है। द्रव्यमान के अनुसार ग्रहों का अवरोही क्रम क्या है। अवरोही मतलब घटता हुआ, ठीक है। तो घनत्व के अनुसार है सबसे ज्यादा घना कौन सा है? बृहस्पति, तब शनि, वरुण, अरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल और बुध, ठीक है। थोड़ा सा इसमें जो चेंज है इन दोनों में, घनत्व और आकार के अनुसार में क्या चेंज है, तो शनि के बाद यहाँ पे अरुण है, यहाँ पे क्या हो गया, वरुण हो गया, बाकी सब क्रम जो है सही है। तो आकार के अनुसार और घनत्व के अनुसार दोनों सही है, केवल अरुण वरुण का अंतर है, इसको ध्यान में रखना है। इसका मैंने एक शॉर्टकट ट्रिक बनाया है, क्या है, घनत्व के अनुसार ग्रहों का अवरोही क्रम, द्रव्यमान के अनुसार ग्रहों का अवरोही क्रम। इसका शॉर्टकट ट्रिक है, जग्गू सिंह ने उस्मान इंजीनियर से वेजिटेबल्स एंड मैंगो मंगवाया, ठीक है। मार्स, मंगल और मरकरी बुध हो जाएगा। नीचे दिए गए कौन कौन से आंतरिक ग्रह हैं? बुध, शुक्र, मंगल, बृहस्पति। ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा। इसमें देख लीजिए एक, दो और तीन, बुध, शुक्र और मंगल जो है आंतरिक ग्रह है। वे ग्रह जो सूर्य के नजदीक है एवं चट्टानों से बने हैं आंतरिक ग्रह कहलाते हैं, जैसे कि बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल आंतरिक ग्रह है। चार। नीचे दिए गए ग्रहों में कौन से बाह्य ग्रह है? तो चार जो है बाह्य ग्रह भी है, तो अड़तालीस का सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, सभी, बृहस्पति, वरुण, अरुण और शनि। बाह्य ग्रह सूर्य से दूर है तथा बहुत बड़े आकार के हैं। ये गैस और तरल पदार्थों से बने हुए हैं। बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून बाह्य ग्रह हैं, ठीक है। अरुण, वरुण, बृहस्पति और शनि। सौर मंडल में किन दो ग्रहों के बीच में क्षुद्र ग्रह की पट्टी पाई जाती है? ये सब प्रश्न जो है हमेशा पूछे जाते हैं।
बीपीएससी में भी शायद पूछा गया था या ईएसआई वाले में। ऑप्शन डी हो जाएगा मंगल और बृहस्पति के बीच में पाया जाता है क्षुद्र ग्रह का पट्टी। तारों, ग्रहों, उपग्रहों के अतिरिक्त असंख्य छोटे छोटे पिंड सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। इन पिंडों को कहा जाता है क्षुद्र ग्रह। क्या क्या? तारों, ग्रहों, उपग्रहों के अतिरिक्त असंख्य छोटे छोटे पिंड भी जो है सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। इन पिंडों को क्षुद्र ग्रह कहा जाता है। ये मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच में पाए जाते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार क्षुद्र ग्रह ग्रह के ही भाग होते हैं जो बहुत वर्ष पहले विस्फोट के बाद ग्रहों से टूटकर अलग हो गए। हमारे सौर मंडल में सूर्य से सबसे दूर कौन सा ग्रह अवस्थित है? ऑप्शन बी नेपच्यून, मतलब वरुण। सूर्य से दूरी के अनुसार ग्रहों की स्थिति पहले भी देख चुके हैं। वर्ष 2006 में अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन ने अपनी बैठक में निर्णय लिया कि प्लूटो तथा अन्य खगोलीय पिंड बौने ग्रह कहे जा सकते हैं, जो अभी तक ग्रह इससे पहले माने जाते थे। सौर मंडल का निर्माण किससे मिलकर होता है? ग्रह, उपग्रह, सूर्य, उल्का पिंड। ऑप्शन डी हो जाएगा उपरोक्त सभी। सौर मंडल का निर्माण होता है सूर्य, आठ ग्रह, उपग्रह और कुछ अलग खगोलीय पिंड जैसे कि क्षुद्र ग्रह और उल्का पिंड, इन सभी मिलकर सौर मंडल का निर्माण करते हैं। उसे हम सौर परिवार का नाम देते हैं, जिसका मुखिया है सूर्य। सौर मंडल के ग्रह जो सूर्य का चक्कर लगाते हैं, उनके रास्ते किस आकार में फैले हुए हैं? ऑप्शन बी हो जाएगा दीर्घवृत्ताकार। इसको भी याद रखना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। सौर मंडल के सभी आठ ग्रह एक निश्चित पथ पर सूर्य का चक्कर लगाते हैं। ये रास्ते दीर्घवृत्ताकार में फैले हुए हैं, जिन्हें कि हम लोग ऑर्बिट या कक्षा कहा जाता है। किस ग्रह की आकृति एवं आकार लगभग पृथ्वी के ही समान है? पृथ्वी की जुड़वा बहन भी उसको कहते हैं। ऑप्शन भी हो जाएगा शुक्र। पृथ्वी के निकट सबसे निकटतम ग्रह कौन सा है? पृथ्वी के सबसे निकटतम कौन सा ग्रह है? ऑप्शन बी शुक्र। पृथ्वी से शुक्र की दूरी है इकतालीस दशमलव चार मिलियन किलोमीटर। पृथ्वी से मंगल की दूरी है अठहत्तर दशमलव तीन मिलियन किलोमीटर।
हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा एवं सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? ऑप्शन ए हो जाएगा बृहस्पति एवं बुध। कौन से वो दो ग्रह हैं जिनका सौर मंडल के अन्य ग्रहों की तुलना में परिक्रमण विपरीत दिशा में है? कौन से वो दो ग्रह हैं जिनका सौर मंडल के अन्य ग्रहों की तुलना में परिक्रमण करने की जो चाल है वो विपरीत दिशा में है? सभी एक दिशा में जाते हैं, लेकिन ये दो जो है उनके अपोजिट है। ऑप्शन सी हो जाएगा शुक्र एवं यूरेनस, मतलब कि अरुण। शुक्र एवं यूरेनस की परिक्रमण की दिशा अन्य ग्रहों के विपरीत है। ये दोनों जो है सुई की दिशा में मतलब क्लॉकवाइज घूमते हैं, जबकि अन्य ग्रह जो है एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं। इसी को याद रखना है। हमारे सौर मंडल में किन ग्रहों के पास एक भी चंद्रमा नहीं है? बुध, शनि, शुक्र, यूरेनस। सही कूट का चयन करना है। डी हो जाएगा पहला और तीसरा, मतलब बुध के पास नहीं है और शुक्र के पास भी नहीं है। ठीक है, हमारे सौर मंडल में बुध एवं शुक्र के पास कोई चंद्रमा मतलब कि प्राकृतिक उपग्रह नहीं है। नीचे दिए गए ग्रहों में सबसे अधिक चंद्रमा मतलब प्राकृतिक उपग्रह किसके पास है? ऑप्शन हो जाएगा शनि। पहले जो बृहस्पति के पास सर्वाधिक चंद्रमा था 79, वर्ष 2019 में हुए खोज को मिलाकर, ठीक है। अब जो है शनि के पास सर्वाधिक चंद्रमा हो गया 2019 में हुए खोज के अनुसार 82, इसको याद रखना है। करंट का भी काम करेगा और ये जीके का भी काम करेगा। मंगल के पास चंद्रमा की संख्या दो है, यूरेनस के पास चंद्रमा की संख्या है 27 और बुध और शुक्र के पास कोई भी चंद्रमा या उपग्रह नहीं है। प्राचीन भारत के प्रसिद्ध खगोल शास्त्री कौन थे? ऑप्शन सी हो जाएगा आर्यभट्ट। खगोलीय पिंडों उनकी गति के संबंध में अध्ययन करने वाले को खगोल शास्त्री कहा जाता है। निम्न में से कौन सी एक ठंडी जलधारा है?
ऑप्शन डी हो जाएगा इन चारों में ओयाशियो, ये जो है एक ठंडी जलधारा है। ओयाशियो या इसी को कुरील जलधारा भी कहा जाता है। ओयाशियो या कुरील उत्तरी प्रशांत महासागर में बहने वाली एक ठंडी जलधारा, बाकी सब गर्म है। क्योरोशियो, अगुलहास और गल्फ ऑफ स्ट्रीम ये सभी गर्म जलधारा है। ओयाशियो को कुरील जलधारा भी कहा जाता है, इसको याद रखना है। इकसठवां प्रश्न है, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन एक गलत है। इस अधिनियम के अंतर्गत कलकत्ता में 1774 में 1774 में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। बाकी सब सही है। इस अधिनियम के द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल के गवर्नर जनरल का पद दिया गया। वो लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग्स बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल बने। इस अधिनियम के द्वारा भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी पर नियंत्रण रखने का प्रथम प्रयास किया गया था। और इस सर्वोच्च न्यायालय में एक न्यायाधीश एवं तीन अन्य न्यायाधीश थे। इससे पहले भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। सर एलिजा एम्पे को मुख्य न्यायाधीश बनाया गया था। इस अधिनियम के द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया गया। मद्रास एवं बम्बई के गवर्नरों को बंगाल के गवर्नर जनरल के अंतर्गत कर दिया गया था। यह भी प्रश्न अभी हाल फिलहाल में पूछा गया। गवर्नर जनरल की सहायता के लिए चार सदस्यों वाले कार्यकारी परिषद का गठन किया गया। बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन बना था? Warren Hastings. लॉर्ड हेस्टिंग्स अलग है। इस अधिनियम के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी पर नियंत्रण रखने के लिए प्रथम बार प्रयास किया गया। इस अधिनियम में पहली बार भारत में कंपनी के राज के लिए लिखित संविधान प्रस्तुत किया गया था, इसको भी याद रखना है। कंपनी के राजनीतिक एवं प्रशासनिक उत्तरदायित्वों को स्वीकार किया गया। रेगुलेटिंग एक्ट 1773 की कमियों को दूर करने के लिए ब्रिटिश संसद द्वारा 1781 में एक संशोधन अधिनियम पारित किया गया, जिसे कि एक्ट ऑफ सेटलमेंट के नाम से भी जाना जाता है। पिट्स इंडिया एक्ट 1784 के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? चार कथन दिए गए हैं, इसी के आधार पर सही कूट का जो है चयन करना है। बासठवां प्रश्न देख लीजिए आप लोग, पढ़ लीजिए अच्छी तरह से। ऑप्शन बी दूसरा एवं तीसरा जो है वह सही नहीं है, दूसरा एवं तीसरा।
देखते हैं पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी के बारे में। इस अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश संसद द्वारा कंपनी के राजनीतिक एवं व्यापारिक कार्यों को अलग किया गया। व्यापार संबंधी कार्यों का प्रबंधन कंपनी के प्रतिनिधि संचालक मंडल मतलब कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के हाथों में सौंपा गया, जबकि राजनीतिक कार्यों के प्रबंधन के लिए ब्रिटिश संसद द्वारा नियंत्रण मंडल मतलब बोर्ड ऑफ कंट्रोल नामक एक नए निकाय का गठन किया गया था। कंपनी के कार्यों को दो भागों में बांटा गया, व्यापारिक एवं राजनीतिक, जिन्हें क्रमशः कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और बोर्ड ऑफ कंट्रोल के हाथों में सौंपा गया। ये पहले भी देख चुके हैं। इस प्रकार इस अधिनियम द्वारा द्वैध शासन व्यवस्था का प्रारंभ हुआ। बंगाल के गवर्नर जनरल की सहायता के रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर में चार सदस्यीय कार्यकारी परिषद की स्थापना की गई थी। इस अधिनियम द्वारा इसकी संख्या जो है सदस्य संख्या घटाकर चार से तीन कर दी गई। इस एक्ट से संबंधित विधेयक ब्रिटिश संसद में तत्कालीन ब्रिटिश प्रधानमंत्री पिट द यंगर ने प्रस्तुत किया था, इसीलिए इस विधेयक को पिट्स इंडिया एक्ट के नाम से जाना जाता है। निम्नलिखित अधिनियमों पर विचार कीजिए, इनमें से किन किन को जो है चार्टर अधिनियम के नाम से जाना जाता है। चार चार्टर अधिनियम आए थे। ऑप्शन डी सही है, चारों ही। सत्रह सौ तिरानवे से शुरू हुआ था, बीस बीस साल के अंतराल पे ही आया था। सत्रह सौ तिरानवे, अठारह सौ तेरह, अठारह सौ तैंतीस और अठारह सौ तिरपन, बीस बीस साल के ड्यूरेशन पे आया था। इसको याद रखना अपने आप याद हो जाएगा। सत्रह सौ तिरानवे से शुरू करना है अठारह सौ तिरपन तक। उपयुक्त सभी अधिनियम चार्टर अधिनियम के नाम से जाने जाते हैं। सत्रह सौ छियासी एवं अठारह सौ सत्तावन के बीच में ब्रिटिश संसद ने कंपनी के मामले में चार प्रमुख चार्टर अधिनियम पारित किए थे। सभी बीस बीस साल के अंतराल पर आए थे। इन्हें चार्टर अधिनियम इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन अधिनियमों के द्वारा कंपनी की आज्ञा पत्र अवधि बढ़ाने के साथ साथ कंपनी के अधिकार, कंपनी एवं सरकार के बीच संबंध, कंपनी के भारतीय प्रशासन में समय समय पर महत्वपूर्ण बदलाव किए गए, इसीलिए इनको चार्टर अधिनियम कहा जाता है। चार्टर मीन्स आदेश होता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन बी जो है वह गलत है।
अठारह में पूर्णतः समाप्त किया गया था। अठारह सौ तेरह में जो है चीन के साथ व्यापार और चाय का व्यापार को छोड़ दिया गया था। अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट द्वारा भारत में कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया, परंतु चाय एवं चीन पर कंपनी का व्यापारिक अधिकार एकाधिकार जो है बना रहा। अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट द्वारा भारत में ईसाई धर्म के प्रचार की अनुमति प्रदान की गई थी। यह भी प्रश्न जो है पूछा जाता है। अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट के तहत गवर्नर जनरल की परिषद में विधि सदस्य के रूप में चौदह सदस्य की नियुक्ति की गई। लॉर्ड मैकाले को विधि सदस्य के रूप में पहली बार नियुक्त किया गया। लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में भारत में पहला विधि आयोग गठित हुआ था। अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट के तहत बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। गवर्नर जनरल की सरकार भारत की सरकार एवं उसकी परिषद भारतीय परिषद कहलाई। लॉर्ड विलियम बेंटिक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बने। और बंगाल के पहले गवर्नर जनरल कौन बने थे? वॉरेन हेस्टिंग्स, याद रखना है। अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट के द्वारा भारत में दास प्रथा को गैर कानूनी घोषित किया गया था। ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट में प्रावधान किया गया कि कंपनी के प्रदेशों में रहने वाले किसी भारतीय को धर्म, वंश, रंग या जन्म आदि के आधार पर कंपनी में किसी पद के लिए अयोग्य नहीं ठहराया जा सकता। हालांकि ऐसा होता नहीं था, परंतु कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के विरोध के कारण इस प्रावधान को समाप्त कर दिया गया। मैंने बोला ही था। आगे चलकर यह प्रावधान प्रशासन में भागीदारी का मुख्य आधार बना। चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन डी, इस अधिनियम ने भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्रदान की थी। बजट पर बहस की शक्ति जो मिला था वो अठारह सौ बानवे के अधिनियम के द्वारा मिला था। ठीक है, तो ये गलत हो गया। विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति भारतीय परिषद द्वारा अठारह सौ बानवे में प्राप्त हुई थी। सत्रह सौ तिरानवे से अठारह सौ तिरपन के दौरान पारित किए गए चार्टर अधिनियमों की श्रृंखला में यह अंतिम अधिनियम था। इस अधिनियम के द्वारा सिविल सेवकों की भर्ती एवं चयन हेतु खुली प्रतियोगिता की व्यवस्था शुरू हुई। अठारह सौ चौवन में भारतीय सिविल सेवा के संबंध में मैकाले समिति का भी गठन किया गया था। गवर्नर जनरल की परिषद में कानून निर्माण में सहायता देने के लिए छह नए सदस्यों की नियुक्ति की गई थी। ये चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन के बारे में बात हो रहा है, ठीक है, इसको ध्यान रखना है। इस प्रकार गवर्नर जनरल के लिए विधान परिषद अस्तित्व में आया, जिसे भारतीय मतलब केंद्रीय विधान परिषद कहा गया।
इस विधान परिषद ने लघु संसद की तरह कार्य किया। इस प्रकार पहली बार गवर्नर जनरल की परिषद में विधायी एवं प्रशासनिक कार्यों को अलग अलग किया गया। अठारह सौ तिरपन के अधिनियम के तहत पहली बार भारतीय विधान परिषद में स्थानीय प्रतिनिधित्व शुरू किया गया। इस अधिनियम के द्वारा बंगाल के लिए पृथक लेफ्टिनेंट गवर्नर की नियुक्ति की गई एवं गवर्नर जनरल को बंगाल के शासन भार से मुक्त कर दिया गया। भारत शासन अधिनियम अठारह के संदर्भ में कौन कौन से कथन सत्य हैं? ऑप्शन बी हो जाएगा पहला और तीसरा जो है सत्य है। पहला, इस अधिनियम के द्वारा भारत में एक राज्य सचिव नामक पद का सृजन किया गया और गवर्नर जनरल का पद का नाम बदलकर वायसराय कर दिया गया अठारह के अधिनियम के तहत। ठीक है, तो इसको भी याद रखना है। भारत शासन अधिनियम अठारह के द्वारा कंपनी के कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स एवं बोर्ड ऑफ कंट्रोल को समाप्त कर दिया गया एवं भारत में द्वैध शासन प्रणाली का भी अंत हो गया। भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड विलियम बेंटिक को नहीं बल्कि लॉर्ड कैनिंग को बनाया गया था। इस अधिनियम के द्वारा भारत के राज्य सचिव नामक पद का सृजन किया गया। यह सचिव ब्रिटिश मंत्रिमंडल का सदस्य होता था एवं भारतीय मामलों में ब्रिटिश संसद के प्रति उत्तरदायी होता था। भारतीय प्रशासन पर नियंत्रण की संपूर्ण शक्ति राज्य सचिव में निहित थी। भारत सचिव की सहायता के लिए पंद्रह सदस्यीय एक परिषद मतलब काउंसिल ऑफ इंडिया का गठन किया गया। यह परिषद एक सलाहकार समिति थी। परिषद का अध्यक्ष भारत सचिव को बनाया गया था। गवर्नर जनरल का पद वायसराय कहलाने लगा क्योंकि इस अधिनियम के तहत कंपनी के शासन को समाप्त कर दिया गया था। भारत का शासन सीधे महारानी विक्टोरिया मतलब क्राउन के हाथों में चला गया। गवर्नर जनरल अब सम्राट के प्रतिनिधि के हैसियत से कार्य करने लगा था। संचालक मंडल, नियंत्रक मंडल एवं गवर्नर जनरल की सभी शक्तियां परिषद सहित भारत सचिव में केंद्रित कर दी गई, जो संसद के प्रति उत्तरदायी था। भारत सचिव के परिषद को कॉरपोरेट बॉडी घोषित कर दिया गया, जिस पर इंग्लैंड एवं भारत में दावा किया जा सकता था। नई व्यवस्था का प्रारंभ महारानी विक्टोरिया की घोषणा के साथ हुआ। कब? एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को इलाहाबाद में घोषणा की गई थी, जहां पर एक विशेष दरबार जो है आयोजित किया गया था। भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है?
ऑप्शन सी हो जाएगा, इस अधिनियम ने वायसराय को अध्यादेश निकालने की शक्ति प्रदान की, जिसकी अवधि जो है एक वर्ष थी, यह सही नहीं है। इस अधिनियम में वायसराय को आपातकाल में परिषद की संस्तुति के बिना अध्यादेश जारी की शक्ति तो मिली, लेकिन इसका समय जो है केवल छह माह का होता था, न कि एक साल का। इस अधिनियम के द्वारा पहली बार भारतीय प्रतिनिधियों को कानून बनाने की प्रक्रिया में शामिल किया गया था। सन अठारह सौ बासठ में लॉर्ड कैनिंग द्वारा तीन भारतीयों, बनारस के राजा, पटियाला के महाराज एवं सर दिनकर राव को गैर सरकारी सदस्य के रूप में विधान परिषद में मनोनीत किया गया था। इस अधिनियम के द्वारा रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर में प्रारंभ की गई केंद्रीकरण की प्रवृत्ति को बदल दिया गया एवं विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया शुरू की गई। मद्रास एवं बम्बई प्रेसिडेंसियों को विधायी शक्तियां पुनः प्रदान की गई, जिन्हें कि बंगाल प्रेसिडेंसी के अंतर्गत कर दिया गया था। इस अधिनियम के आधार पर बंगाल अठारह सौ बासठ में, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत अठारह सौ छियासठ में एवं पंजाब अठारह सौ संतानवे में विधान परिषदों का गठन तीन जगह पे हुआ। इस अधिनियम में लॉर्ड कैनिंग द्वारा अठारह सौ उनसठ में प्रारंभ की गई पोर्टफोलियो प्रणाली को मान्यता प्रदान की गई। भारतीय परिषद अधिनियम 1909 के संदर्भ में कौन-कौन से कथन सत्य हैं? तीन कथन यहाँ पर दिए गए हैं। ऑप्शन बी केवल सही है कि पृथक निर्वाचक मंडल मतलब सांप्रदायिक निर्वाचक प्रणाली की शुरुआत हुई थी, केवल यही सही है, बाकी सब जो है गलत है, ये तो गलत है ही, ठीक है। और दूसरा, इस अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जाना जाता है, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम को जाना जाता है और उन्नीस सौ नौ के अधिनियम को मार्ले मिंटो सुधार के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और लॉर्ड मिंटो को सांप्रदायिक निर्वाचक के निर्वाचन के जनक के रूप में जाना जाता है। सत्येंद्र सिन्हा वायसराय की कार्यपालिका परिषद के प्रथम भारतीय सदस्य बने, इन्हें विधि सदस्य बनाया गया था। भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है?
सी है, इस अधिनियम द्वारा केंद्र में द्वैध शासन की स्थापना की गई थी, यह गलत है। भारत शासन अधिनियम 1919 के द्वारा केंद्र में नहीं बल्कि प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली की शुरुआत हुई थी। प्रांतीय विषयों को दो भागों में बांटा गया था, हस्तांतरित एवं आरक्षित विषय। हस्तांतरित विषय पर गवर्नर जनरल का शासन होता था। इन कार्यों में वह उन मंत्रियों की सहायता लेता था जो विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी थे। आरक्षित विषयों पर गवर्नर कार्यपालिका परिषद की सहायता से कार्य करता था और कार्यपालिका परिषद विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी नहीं थी। शिक्षा, स्वास्थ्य आदि हस्तांतरित विषय थे, जबकि पुलिस, जेल, न्याय, वित्त, राजस्व आदि आरक्षित विषय होते थे। भारत शासन अधिनियम 1919 ने भारत में आंशिक रूप से मतलब पार्शियली उत्तरदायी शासन की स्थापना की थी। इस अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश संसद ने पहली बार भारत में उत्तरदायी प्रशासन की दिशा में कदम बढ़ाया था। इस अधिनियम में प्रांतीय स्तर पर संसदीय शासन व्यवस्था की झलक मिलती है। इस अधिनियम के द्वारा केंद्र में पहली बार द्विसदनीय व्यवस्था शुरू की गई थी। राज्य परिषद ऊपरी सदन पाँच वर्ष के लिए और विधानसभा निचला सदन तीन वर्ष के लिए। इस अधिनियम के द्वारा पृथक निर्वाचक प्रणाली का विस्तार करते हुए मुस्लिमों के अलावा सिखों, भारतीय ईसाइयों, आंग्ल भारतीयों एवं यूरोपियों को भी इसमें शामिल किया गया। इस अधिनियम के द्वारा केंद्र एवं प्रांतीय विषयों की सूची पहचान कर दोनों को अलग किया गया तथा केंद्रीय एवं प्रांतीय विधान परिषदों को अपनी सूचियों के विषयों पर विधान मतलब कि कानून बनाने की शक्ति प्रदान की गई। यातायात, डाकघर, सुरक्षा एवं वैदेशिक मामले केंद्रीय विषय के अंतर्गत तथा कृषि, शिक्षा, स्वास्थ्य, स्थानीय प्रशासन प्रांतीय विषय के अंतर्गत शामिल किए गए। संपत्ति, कर एवं शिक्षा के आधार पर सीमित संख्या में लोगों को मताधिकार प्रदान किया गया था। इस अधिनियम के द्वारा एक लोक सेवा आयोग का गठन किया गया तथा ली आयोग, ठीक है, ली आयोग की सिफारिश पर सन 1926 में सिविल सेवकों की भर्ती के लिए केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन किया गया। इस अधिनियम के द्वारा केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग किया गया। इस अधिनियम के द्वारा एक वैधानिक आयोग का गठन भी किया गया और लंदन में भारत के उच्चायुक्त कार्यालय का सृजन किया गया। भारत शासन अधिनियम 1919 मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार पर आधारित थी, जिसकी घोषणा 20 अगस्त 1917 में की गई थी। यह अधिनियम सन 1921 में लागू हुआ एवं 1937 तक भारत में लागू रहा। निम्नलिखित पर विचार करना है कि कौन-कौन से भारत शासन अधिनियम 1935 के संदर्भ में सही है। ठीक है, प्रांतीय स्वायत्तता, प्रांतों में द्वैध शासन, संघीय व्यवस्था, संघीय न्यायालय की स्थापना और आरबीआई की स्थापना।
ऑप्शन सी हो जाएगा दो को छोड़ के बाकी सब सही, क्योंकि 1935 के अधिनियम के तहत प्रांतों में द्वैध शासन को समाप्त करने की सिफारिश की गई थी। निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन सी जो है गलत हो जाएगा। भारत शासन अधिनियम 1935 में भारत के लिए एक लिखित संविधान का प्रावधान नहीं था, बल्कि पहली बार जो है क्रिप्स मिशन में इसका प्रावधान किया गया था। बाकी सब सही है। भारत शासन अधिनियम 1935 के प्रावधानों के अनुरूप बर्मा को भारत से अलग करने की सिफारिश की गई थी। वर्तमान में भारत में राष्ट्रपति को अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति भारत शासन अधिनियम 1935 से प्रेरित है और भारत शासन अधिनियम 1935 में पहली बार प्रांतीय स्तर पर द्विसदनीय विधानमंडल की स्थापना की गई थी। भारतीय संविधान सभा के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? चार कथन दिए गए हैं संविधान सभा के संदर्भ में। ऑप्शन सी हो जाएगा एक, दो और चार जो है सत्य है, तीसरा जो है सत्य नहीं है। संविधान सभा के सदस्यों का निर्वाचन जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से नहीं किया गया था, बल्कि 1935 में स्थापित प्रांतीय विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा अप्रत्यक्ष विधि से किया गया था। संविधान सभा की रचना वैसी थी जैसा कि कैबिनेट मिशन 1946 में प्रस्तावित था। इसकी सीटें जनसंख्या के अनुपात में निर्धारित की गई थी। मोटे तौर पर 10 लाख की जनसंख्या पर एक सीट का अनुपात रखा गया था। इसके चुनाव में सीमित मताधिकार का प्रयोग किया गया था, जैसे कर, संपत्ति एवं शैक्षणिक योग्यता के आधार पर सीमित किया गया था। इसमें कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग के अलावा अन्य छोटे-छोटे दल एवं समूह शामिल थे, जैसे Krishak Praja party, communist party, unionist party of Punjab. अतः संविधान सभा एक बहुदलीय निकाय थी। कौन सा कथन जो है असत्य है? यह भी संविधान सभा के बारे में है। ऑप्शन बी गलत है। संविधान सभा के प्रथम अस्थायी अध्यक्ष बने थे सच्चिदानंद सिन्हा, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो कि बिहार के थे, ठीक है, और प्रथम अस्थायी अध्यक्ष बने थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। लेकिन प्रथम अध्यक्ष की बात होगी तो हमेशा सच्चिदानंद सिन्हा का नाम आएगा।
प्रथम बैठक, द्वितीय बैठक और शुरुआत सब हम लोग पहले देख चुके हैं, पहले भी हम लोग इसके बारे में डिस्कशन कर चुके हैं। कितने सदस्य थे ये सब भी हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं। चौहत्तर प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन करना है। तीन कथन दिए गए हैं, सही कूट का चयन इससे करना है। ऑप्शन है पहला और दूसरा कथन जो है सत्य है। संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया और राष्ट्रीय ध्वज के बीच में चक्र में कुल 24 तीलियां हैं, जबकि राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई एवं चौड़ाई का अनुपात कितना है? तीन अनुपात दो, न कि चार अनुपात तीन है।
एनसीईआरटी में दिया गया है कि संविधान सभा की कुल 11 बैठकें या सम्मेलन हुए थे, जबकि अन्य जगहों पर आपको 12 बैठकें आयोजित की गई थी ऐसा मिलेगा।
संविधान सभा की कुल 12 बैठकें आयोजित की गई थी। अंतिम बैठक 24 जनवरी 1950 को आयोजित की गई थी, जब इसके सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए थे। संविधान सभा ने अपने चौथे अधिवेशन में 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को स्वीकार किया था। राष्ट्रीय ध्वज के बीच में चक्र में कुल 24 तीलियां हैं। संविधान सभा से संबंधित कुछ अन्य तथ्य भी देखते हैं। ग्रेनविले ऑस्टिन ने अपनी पुस्तक द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है कि संविधान सभा एक दलीय निकाय है, सभा ही कांग्रेस और कांग्रेस ही भारत है। लॉर्ड विस्काउंट ने संविधान सभा को हिंदुओं का निकाय कहा है। विंस्टन चर्चिल के अनुसार संविधान सभा ने भारत के केवल एक बड़े समुदाय का प्रतिनिधित्व किया है। आइवर जेनिंग्स के अनुसार भारतीय संविधान निर्माताओं ने भारतीय संघ में अल्पसंख्यक हितों एवं भावनाओं को न्यूनतम रखने का प्रयास किया है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? यह भी संविधान के संबंध में है। ऑप्शन सी, राष्ट्रगान को 24 जनवरी को 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया था, ना कि 26 जनवरी 1950 को। बाकी सब सत्य है। संविधान सभा का निर्माण संबंधी सर्वप्रथम विचार 1934 में प्रस्तुत किया गया था।
24 जनवरी 1950 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रथम राष्ट्रपति चुना गया था। भारतीय संविधान को बनने में दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन लगे। प्रथम बैठक 9 से 23 दिसंबर 1946 में एवं ग्यारहवीं बैठक 14 से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में आयोजित की गई थी। निम्नलिखित में से कौन संविधान प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे? ऑप्शन हो जाएगा पहला और दूसरा, मतलब कि जेबी कृपलानी नहीं थे और सरदार पटेल प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे, बाकी ये तीनों थे। देखते हैं कौन कौन सदस्य थे। संविधान सभा की प्रारूप समिति का गठन 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में किया गया था, जिसमें अध्यक्ष सहित सात सदस्य थे। B R Ambedkar, doctor B R Ambedkar, जिन्हें कि बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर भी कहा जाता, अध्यक्ष थे। N Gopalaswami Ayyangar, Alladi Krishna Swami Ayyar, doctor K M Munshi, Syed Mohammad Saadulla, N Madhav Rao, B L Mitra के स्थान पर ये बने थे। T T Krishnamachari, D P Khaitan की मृत्यु के पश्चात इन्हें शामिल किया गया था। संविधान सभा एवं संविधान प्रारूप के संबंध में कुछ अन्य बातें भी जान लेते हैं। बी एन राव जो संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे, इनके द्वारा संविधान का पहला प्रारूप तैयार किया गया था। इनके मूल प्रारूप में 243 अनुच्छेद एवं 13 अनुसूचियां थी। के एम मुंशी संविधान प्रारूप समिति के मूलतः एकमात्र कांग्रेसी सदस्य थे। ठीक है, के एम मुंशी।
डॉक्टर अंबेडकर का निर्वाचन संविधान सभा में बंगाल प्रेसिडेंसी से हुआ था, न कि मुंबई प्रेसिडेंसी या बम्बई प्रेसिडेंसी से। वह रहते थे बम्बई प्रेसिडेंसी में, लेकिन उनका निर्वाचन हुआ था बंगाल प्रेसिडेंसी से। इसको करेक्ट कर लेना है।
सूची एक को सूची दो से मिलाना है एवं सही कूट का चयन करना है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। ठीक है, संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे?
डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ए का चौथा हो जाएगा और बी का हो जाएगा तीसरा। प्रांतीय संविधान समिति सरदार पटेल इसके अध्यक्ष थे। सी का पहला। संघीय संविधान समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे। संचालन समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, सी का पहला हो जाएगा। और मूल अधिकार उप समिति इसके अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी, तो डी का हो जाएगा दूसरा, ऑप्शन सी। संविधान सभा के द्वारा संविधान निर्माण से संबंधित विभिन्न कार्यों को करने के लिए कई समितियों का गठन किया गया, जिनमें कि आठ समितियों को मुख्य माना जाता है। देखते हैं उनके अध्यक्ष के बारे में। संघ शक्ति समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू और संघीय संविधान समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू। प्रांतीय संविधान समिति सरदार पटेल, संचालन समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष, प्रक्रिया नियम समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद दो के अध्यक्ष थे। देशी रियासतों से वार्ता करने के लिए समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद तीन के अध्यक्ष हो गए। मौलिक अधिकार उप समिति जे बी कृपलानी, अल्पसंख्यक उप समिति एच सी मुखर्जी और सलाहकार समिति परामर्शदाता समिति सरदार पटेल इसके अध्यक्ष थे। मौलिक अधिकार उप समिति एवं अल्पसंख्यक उप समिति सलाहकार समिति की उप समितियां थी, ठीक है। प्रारूप समिति डॉक्टर अंबेडकर इसके अध्यक्ष थे। राष्ट्रध्वज संबंधी तदर्थ समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। राज्यों से वार्ता के लिए बनी समिति इसके अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो जवाहरलाल नेहरू और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वाले को एक साथ कर लेना है। भारत एवं अमेरिका के संविधान के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान एक समान है? ऑप्शन डी हो जाएगा संविधान के निर्वचन मतलब व्याख्या के लिए एक स्वतंत्र न्यायपालिका पाई जाती है, बाकी सब समान नहीं है। भारत एवं अमेरिका में संविधान के निर्वचन मतलब व्याख्या के लिए एक स्वतंत्र न्यायपालिका पाई जाती है जिसे न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति प्राप्त है। भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान है, जबकि अमेरिका में केंद्र एवं राज्य के लिए अलग अलग नागरिकता का प्रावधान है। भारत में एक न्यायपालिका है, जबकि अमेरिका में न्यायपालिका की द्वैधता है, मतलब केंद्र और राज्य की अपनी अपनी न्यायपालिका है। भारत में संविधान में तीन प्रकार की सूची है, संघ, राज्य एवं समवर्ती, जबकि अमेरिका में संघ से संबंधित विषयों को लिख दिया गया है एवं शेष शक्ति राज्यों को दी गई है। भारत में अवशिष्ट शक्तियां जो है केंद्र के पास हैं, जबकि अमेरिका में राज्यों के पास है। लिखित संविधान का शुरुआत अमेरिका से हुआ, परंतु अमेरिका का संविधान विश्व का सबसे छोटा लिखित संविधान है, जिसके मूल संविधान में केवल सात अनुच्छेद है। वहीं भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। भारत के मूल संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग एवं आठ अनुसूचियां हैं, जो कि अब बढ़ के अनुसूचियों की संख्या बारह हो गई है। भारत एवं ब्रिटिश संविधान के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है?
ऑप्शन है दोनों देशों में संसदीय प्रणाली का प्रावधान है। इन दोनों का भी अंतर यहाँ पे दिया गया है। सूची एक को सूची दो से मिलाना है और सही कूट का चयन करना है। किस देश से कौन सा प्रावधान लिया गया है? ऑप्शन सी सही है, ठीक है। ए का चौथा मतलब समवर्ती सूची कहाँ से लिया गया है? ऑस्ट्रेलिया से। बी का दूसरा संघात्मक व्यवस्था कनाडा से। सी का पहला आपात उपबंध जर्मनी से और डी का तीसरा मूल कर्तव्य सोवियत संघ, पूर्व सोवियत संघ मतलब रूस से लिए गए हैं, जबकि मूल अधिकार जो है अमेरिका से लिए गए हैं। समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। विस्तृत उभयनिष्ठ सूची एवं दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को अपनाया गया है। इसमें संघात्मक व्यवस्था कनाडा के संविधान से लिया गया है। अवशिष्ट शक्तियां एवं केंद्र और राज्यपाल की नियुक्ति को भी प्रावधानों के समय अपनाया गया है। आपात उपबंध जर्मनी के वीमर संविधान से लिया गया है। मूल कर्तव्य रूस से लिया गया है। संविधान में संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका के संविधान से, गणतंत्रात्मक व्यवस्था फ्रांस के संविधान से, इसके अलावा स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व का सिद्धांत भी लिया गया है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड के संविधान से लिए गए। संसदीय शासन प्रणाली ब्रिटेन से, इसके अलावा विधि का शासन, विधायी प्रक्रिया, मंत्रिमंडल प्रणाली, एकल नागरिकता सभी ब्रिटिश संविधान से लिए गए। उद्देशिका संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से, स्वतंत्र न्यायपालिका, न्यायिक पुनरावलोकन जिसे कि जुडिशियल रिव्यू कहा जाता है, मूल अधिकार, उपराष्ट्रपति का पद, राष्ट्रपति पर महाभियोग, ये सभी अमेरिका के संविधान से। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया इसे जापान के संविधान से लिया गया है। नरसिम्हन समिति का संबंध किससे है? इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन अब शुरू हो गए, इकोनॉमिक्स प्लस विविध। ऑप्शन सी हो जाएगा बैंकिंग सेक्टर रिफॉर्म्स। नरसिम्हन समिति का संबंध है बैंकिंग सेक्टर रिफॉर्म्स से। मूलतः गरीबी उन्मूलन हेतु निम्नलिखित में से किस प्रधानमंत्री ने मूल रूप से 20 सूत्री कार्यक्रम शुरू किया था?
ऑप्शन डी इंदिरा गांधी के द्वारा 1975 में इसकी शुरुआत की गई थी। ठीक है, 1975 में। जनगणना 2011 के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में शहरी जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? ऑप्शन बी हो जाएगा 30 से 32 के बीच में। जनगणना 2011 के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में शहरी जनसंख्या 377 मिलियन मतलब सैंतीस दशमलव सात एक करोड़, जो कि इकतीस दशमलव एक छः प्रतिशत है। कौन सा कार्यक्रम महिलाओं के मध्य शिक्षा के प्रोत्साहन को लक्षित नहीं है? ऑप्शन सी हो जाएगा महिला समाख्या कार्यक्रम। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ नवासी में की गई थी। वह दर जिस पर बैंकों को उसकी ओर से आरबीआई में जमा धन पर ब्याज मिलता है क्या कहलाता है? ऑप्शन बी हो जाएगा रिवर्स रेपो रेट। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन डी हो जाएगा सभी, मयूरभंज एवं क्योंझर, सिंहभूम, बैलाडीला। ठीक है, सभी का स्थान देख लेते हैं कहाँ कहाँ है। मयूरभंज एवं क्योंझर एवं सुंदरगढ़ जो कि लौह अयस्क के लिए फेमस है उड़ीसा में, बैलाडीला छत्तीसगढ़ एवं सिंहभूम तो झारखंड में। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के संबंध में कौन सा कथन गलत है? ऑप्शन सी प्रारंभ में सबसे कम लिंगानुपात वाले 50 जिलों में इसे लागू किया गया था, यह गलत है क्योंकि इसे शुरू में कम लिंगानुपात वाले 100 जिलों में शुरू किया गया था, बाकी सब सही है। इसकी शुरुआत 22 जनवरी 2015 को हरियाणा के पानीपत से हुई थी। इसका लक्ष्य लिंगानुपात को ऊपर उठाना। यह तीन मंत्रालयों स्वास्थ्य, परिवार कल्याण एवं मानव संसाधन विकास मंत्रालय एवं महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के संयुक्त पहल है। इसके तहत एक वर्ष में जन्म लिंगानुपात में 10 अंकों की वृद्धि का लक्ष्य रखा गया था। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है?
ऑप्शन सी, फ्रांस के पेरिस में। यूनेस्को का फुल फॉर्म देख लेते हैं। United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, UNESCO. स्थापना 1945 में हुई थी। अध्यक्ष है आंद्रे एजोले। इसमें एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं। डब्ल्यूटीओ का महानिदेशक कौन है? World Trade Organization. Option C Roberto Azevedo. स्थापना इसकी कब हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे में। एक सौ चौंसठ देश इसके सदस्य हैं। मुख्यालय है स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। बुर्रा किस राज्य का लोक नृत्य है? ऑप्शन सी हो जाएगा आंध्र प्रदेश। आरटीजीएस का पूर्ण रूप क्या है? ऑप्शन बी हो जाएगा real time gross settlement. Real time gross settlement RTGS. निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? ऑप्शन सी चंद्रशेखर जो है भौतिकी, खगोल शास्त्र इन सबसे संबंधित है, न कि रसायन शास्त्र से। चंद्रशेखर सीमा की खोज इनके द्वारा की गई थी और इन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला है। बाकी तीनों सही है। साहित्य रविन्द्रनाथ टैगोर, अर्थशास्त्र अमर्त्य सेन और क्रिकेट से संबंधित वीनू माकंड। निम्नलिखित में से कौन वित्त मंत्रालय के विभाग नहीं है? ऑप्शन डी आय एवं व्यय विभाग। बाकी तीन है, विनिवेश विभाग, राजस्व विभाग, वित्तीय सेवा विभाग और दो अन्य विभाग हैं, व्यय विभाग एवं आर्थिक मामलों के विभाग, जबकि आय और व्यय विभाग नहीं है, केवल व्यय विभाग है। निम्न में से कौन सा देश जी सेवन का सदस्य नहीं है? पहले ये जी एट हुआ करता था, रूस से इसके अलग हो जाने के बाद ये जी सेवन हो गया। ऑप्शन ए रूस हो जाएगा। जी सेवन के सदस्य देश देख लेते हैं, America, Britain, France, Canada, Italy, Germany और जापान। फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी?
ऑप्शन डी हो जाएगा सत्रह सौ नवासी में। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? प्रमुख दिवस दिए गए हैं, कब मनाया जाता है? ऑप्शन डी राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है, रमन इफेक्ट के स्मृति में। राष्ट्रीय युवा दिवस स्वामी विवेकानंद की स्मृति में मनाया जाता है, इसको भी याद रखना है। प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को गांधी जी अफ्रीका से इस दिन आए थे, इसीलिए इस, इसको मनाया जाता है, इसको भी याद रखना है। राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त सही है। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? ऑप्शन डी दिया सलाई उद्योग कानपुर में नहीं है, बाकी सब सही है। पेट्रो रसायन उद्योग हैदराबाद, कीटनाशक उद्योग रसायनी में, विद्युत इंजीनियरिंग उद्योग बेंगलोर में, जबकि दिया सलाई उद्योग जो है कलकत्ता, मद्रास, मुंबई, बरेली, धुबरी वगैरह में फेमस है। निम्नलिखित में से फिक्की के वर्तमान अध्यक्ष कौन है?
फिक्की के वर्तमान अध्यक्ष बदल गए हैं, अब इनके अध्यक्ष चुने गए हैं उदय शंकर।
तिरुपुर विश्व के अनेक क्षेत्रों को निम्नलिखित वस्तुओं में से किसके निर्यात के लिए प्रसिद्ध है? तिरुपुर। ऑप्शन सी हो जाएगा बुने हुए वस्त्र के लिए। राष्ट्रीय कौशल विकास मिशन के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तीन कथन दिए गए हैं। ऑप्शन डी हो जाएगा तीनों ही कथन जो है सत्य है। इस मिशन के तहत वर्ष 2022 तक 30 करोड़ युवाओं को प्रशिक्षित करने के लिए क्षमताओं का सृजन किया जाएगा, ठीक है, जबकि ऐसा होना नहीं है, योजना भी टैं टैं फिस हो चुकी है। शीर्ष स्तर पर मिशन की गवर्निंग काउंसिल के अध्यक्ष स्वयं प्रधानमंत्री होंगे। इस मिशन का क्रियान्वयन कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय द्वारा किया जाएगा और इसकी शुरुआत जो है कौशल दिवस के अवसर पर 15 जुलाई 2015 को प्रधानमंत्री के द्वारा किया गया था। तो इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। मुझे आशा है कि वीडियो आप लोगों के लिए उपयोगी साबित होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक शेयर करना ना भूलें। इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले जो पहली बार मेरे चैनल से जुड़ रहे हैं। तो इसी तरह का practice set Bihar दारोगा के लिए आपको मिलता रहेगा। इसका उपयोग आप लोग एनटीपीसी की परीक्षा और बिहार पुलिस की परीक्षा में भी कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे लेवल के प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं। इसका अगर पीडीएफ आप लोग लेना चाहते हैं तो बाई करने का लिंक Description में दिया गया है, जिसमें कि सत्तावन सौ प्रश्न दिए गए हैं। उसी से यह सारा सेट आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है। पीडीएफ लेने के बाद आपको फ़ायदा ये होगा कि इस वीडियो के द्वारा आपका रिवीजन होता चला जाएगा।
तो मैं प्रश्नों की संख्या बढ़ाता जाऊंगा, या हो सकता है वीडियो की संख्या भी बढ़ती चली जाए, एक से दो, दो से तीन हो जाए, सौ से सौ प्रश्न से दो सौ प्रश्न और तीन सौ प्रश्न भी हो जाएंगे, क्योंकि इसको दरोगा की परीक्षा के पहले खत्म कर देना है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।